Now we are going to discuss what are the theories of moral development. So we will see the moral development of child and integrated model. Integrated model का मतलब यह है कि जब हमने बच्चों के अंदर मॉरल वैल्यूज़ पैदा करनी हैं तो वो आइसोलेशन में नहीं होती। बहुत सी ऐसी थेरीज़ हैं जिनमें उनकी नीड्स की थेरीज़ हैं, जिनमें उनकी कॉग्निटिव सलाहियतें भी इन्वॉल्व हैं, जिनमें उनकी सोशल जो उनका सर्कल है उसके इन्फ्लुएंसेस भी इन्वॉल्व हैं। तो जो भी वैल्यू हम उनमें पैदा करना चाहेंगे वो मुख्तलिफ तरह के इन्फ्लुएंसेस से मिल के बनेगी integratedly. So we are discussing that a number of theories of moral development and behavior have been established in the past few decades. बहुत से लोगों ने इस पे काम किया क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जब दुनिया के अंदर इतने क्राइसिस आते हैं कि अमन अमान की सूरत हाल ख़राब हो जाए, लोग एक दूसरे के हकूक़ को ना जाने, तो हर किसी का दिल चाहता है कि कुछ ऐसा करे कि इंसान इंसान तो हो कम अज़ कम। सो बहुत सी थेरीज आई हैं। These theories can रफली be divided into the following four categories. तो अब तक जो चार मेजर कैटेगरीज हैं, ये थेरीज तो बहुत सी हैं, लेकिन जिन कैटेगरीज के तहत हम इनको देखते हैं उनमें से है फीलिंग और इमोशन आस्पेक्ट, कि भाई हम जिस तरह से सोचते हैं और जो हमारे जज्बात हैं उनके बेसिस पे किस तरह से मोरालिटी पर हम काम कर सकते हैं। देन बिहेवियरल आस्पेक्ट्स, हम एक्शन पे किसी एक्ट पे रिएक्ट कैसे करते हैं, किस तरह से हमारी डिस्पोजिशंस हैं बिहेवियर के बारे में। देन कॉग्निटिव आस्पेक्ट, हम सोचते क्या हैं, कैसे हम रीजनिंग करते हैं कि क्या काम अच्छा है और क्या बुरा है, हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। और फिर इंटीग्रेटेड पर्सपेक्टिव है, जब हम तीनों चीज़ों को इकट्ठा करते हैं और देखते हैं कि एक थेरी या एक सलाहियत दूसरी सलाहियत पर असरअंदाज हो रही है, तो हम उसका एक इंटीग्रेटेड पर्सपेक्टिव बनाते हैं। So a number of theories have also attempted to propose theories which integrate two or three of the affective, behavioral and cognitive aspects of morality. So ऐसी बहुत सी theories हैं जो एक दूसरे को मिल के एक्सप्लेन कर रही हैं। मसलन देखिए, जब हम कॉग्निटिवली कोई चीज़ सोचते हैं तो अफेक्टिवली भी हम उसके ऊपर काम कर रहे होते हैं। हमारे जज्बात जब जैसे फ़र्ज़ करें हमें किसी पे गुस्सा आ रहा है तो गुस्सा एक हमारा नेचुरल जो है वो फिनोमेना है, इमोशन है हमारा। जब वो जज्बा आ रहा है तो हमारा दिमाग सोच रहा है कि ये गुस्सा करने की जगह नहीं है, या गुस्सा करने से अगले को तकलीफ़ पहुंच सकती है, या और नहीं तो सिचुएशन ही बिगड़ सकती है। तो जो कॉग्निटिव प्रोसेस है वो आपके इमोशनल प्रोसेस को कंट्रोल कर रहा है। सो एक ही वक्त में दोनों चीज़ें साथ साथ काम कर रही हैं। ये असल में इंटीग्रेशन है।
देन हम देखते हैं कि बहुत सी ऐसी थेरीज़ हैं जो मुख्तलिफ थेरीज़ को मिला के उनको एक्सप्लेन करती हैं, जैसे Bandura's social cognitive theory of moral thought and action. अब बैंदरा जो है वो देते कहते हैं कि जी आप जो कुछ सोचते हैं और जो आप एक्ट करते हैं दोनों चीज़ें इंटर रिलेटेड हैं। पहले आप सोचेंगे कि ये अच्छा है, ये करना चाहिए, और फिर आप उसको एक्ट करेंगे। Then Balsi's integration of moral understanding and moral personality, ये कहते हैं कि आपकी शख्सियत जिस तरह से परसीव करेगी चीज़ों को, जो कुछ आप हैं इनबिल्ट, जब आप एनवायरनमेंट से इंटरेक्ट करेंगे तो फिर आप उस तरीके से बिहेव करने की कोशिश करेंगे। सो आपकी पर्सनैलिटी और आपकी अंडरस्टैंडिंग या परसेप्शन दोनों मिलके आपकी मोरालिटी को जन्म देते हैं। Then Gibbs integration of Kohlberg's and Hoffman's theories of morality. अब गिब्स ये कहते हैं कि जो कोलबर्ग की थेरी है, कोलबर्ग ने काफ़ी स्टेजेस दी हैं, आने वाले मॉड्यूल्स में हम उनको तफसील से देखेंगे इन मॉरल थेरीज़ को, क्योंकि इनको समझना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारे एजुकेटर्स को मॉरल थेरीज़ की समझ आ जाएगी तो वो आसानी से बच्चों के अंदर इनकॉर्पोरेट कर पाएंगे। सो ये कहते हैं कि मोरालिटी जो है वो ज़रूरी नहीं कि किसी एक थेरी के तहत आप सीख रहे हों, बल्कि मुख्तलिफ़ चीज़ें मिल के आपको किसी मॉरल रिज़ल्ट पर जाने में मदद देती हैं। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हमारी इनबिल्ट क्या है, सोशली हम किस तरह से बिहेव कर रहे हैं। देखिए ये भी तो है, होता है ना कि आप एक ग्रुप में काम कर रहे हों तो आप किसी के साथ कुछ बिहेव करें, आप देखते हैं दूसरे तो कुछ और कर रहे हैं, तो आप कोशिश करते हैं कि आप भी उन्हीं की तरह करें। चाहते आप कुछ थे, लेकिन अब चूंकि आप किसी ग्रुप से इन्फ्लुएंस हो रहे हैं इसलिए आपने अपना बिहेवियर चेंज कर दिया। अब ये अच्छा भी हो सकता है, ये बुरा भी हो सकता है। जो ख़ास तौर पे हम पीयर प्रेशर में देखते हैं कि अगर दूसरे बच्चे लड़के स्मोकिंग कर रहे हों तो एक बीच में खड़ा होता है, वो सोचता है कि शायद मैं इनसे कमतर हूँ, मैं स्मोक नहीं कर सकता, ये तो स्मोक कर रहे हैं, तो वो भी करना शुरू हो जाता है। या अगर एक ग्रुप में से कोई एक अच्छा काम करना, जैसे रास्ते से गुजरते हुए वो कोई आ, कूड़ा करकट की चीज़ है तो रास्ते से हटाता है, तो दूसरे सोचते हैं कि यार ये कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं, अब वो भी फिर उठाना शुरू कर देता है। सो एक को देख के दूसरे इन्फ्लुएंस होते हैं, तो हम अपनी सोशल एनवायरनमेंट को भी इसमें से खारिज नहीं कर सकते। तो ऐसी इंटीग्रेटेड थेरीज की हमारे पास बेशुमार मिसालें हैं जिसमें हम देखते हैं कि हमारे सारे जो अफेक्ट, जो वैल्यूज़ के हमारा सिस्टम है, जो हमारा कॉग्निटिव सिस्टम है, जो हमारा फिजिकल सिस्टम है, जो हमारी पर्सनैलिटी इनबिल्ट है, ये सब मिल के हमारी अकदार का फैसला करते हैं।